नमस्कार, मैं हूँ करिश्मा और बंसल न्यूज की खास पेशकश आयुष्मान में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि आयुष्मान में हम हर बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर खास जानकारी देते हैं, तो उसी कड़ी में आज हमारे साथ हैं Dr Vinita रामनानी, जो बंसल हॉस्पिटल में कंसल्टेंट ऑप्थेल्मिक सर्जन और ग्लूकोमा स्पेशलिस्ट हैं। डॉक्टर विनीता, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद।
तो आज हम बात करेंगे बच्चों की आंखों की परेशानी के बारे में, जिसके बारे में जानकारी देंगी हमें Dr Vinita रामनानी। साथ ही अगर आपकी भी आंखों से जुड़ी कोई भी समस्या है तो हमारे नंबर्स पर लगातार आप कॉल कर सकते हैं। नंबर्स टेलीविजन स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, लेकिन जब आप कॉल करें तो अपने टीवी का वॉल्यूम कम कर दें और उसके बाद आप अपना प्रश्न कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की चर्चा का विषय। Dr Vinita, सबसे पहले मैं जानना चाहूंगी कि बच्चों की आंखें किस तरह से बड़ों से अलग रहती है, क्या डिफरेंस रहता है?
बिल्कुल करिश्मा, जो आंखें हैं वो बहुत सेंसिटिव हिस्सा है हमारे शरीर का, और उसमें बच्चों की आंखें जो है वो बड़ों से इस संदर्भ में अलग हैं कि उसमें डेवलपमेंट हो रहा है। हमारी जो आंखें हैं वो देखने का काम करती हैं और वो ब्रेन से एक कनेक्शन बनाती हैं। तो अगर बच्चा सही तरीके से देख रहा है तो ब्रेन और आई के बीच में कनेक्शन बनता है और वो ज़िंदगी भर के लिए रहता है। तो ये जो डेवलपिंग आंखें हैं जो अभी देखना शुरू कर रही हैं, वो सात आठ साल तक उनमें कुछ चेंजेस आते रहते हैं। स्पेशली जो चेंज आता है वो आंखों की लंबाई में, यानी कि आंखों की बनावट में आता है। और जो बच्चा अभी देख रहा है, अगर वो प्रॉपरली बचपन में देख रहा है तो उसकी लर्निंग भी अच्छी होती है, क्योंकि बच्चे की जो लर्निंग यानी जो सीखना है वो 80% जो है वो देखने से होती है।
हम्म।
तो इसलिए बच्चों की आंखें सही बनी हैं कि नहीं, सही तरीके से काम कर रही हैं कि नहीं, और वो आई और इसके बीच में, आंखों के बीच में जो तालमेल है वो सही है कि नहीं, इंडिविजुअली राइट और लेफ्ट आई बराबर से देख रही हैं कि नहीं, इन सब का जब कुछ प्रॉपर डेवलपमेंट होगा तभी हमारे बच्चे की आंखें भविष्य में अच्छी होंगी।
जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। हम दूसरा प्रश्न यहाँ पे पूछते हैं। Dr Vinita, ये बताएं कि बच्चों में किस तरह की आंखों की परेशानियां हो सकती हैं? जैसे कि आपने बताया कि थोड़ा डिफरेंस रहता है, तो क्या बच्चों की आंखों में जो परेशानी रहती है वो क्या बड़ों की आंखों से अलग रहती है?
करिश्मा, बच्चों की आंखों में वो सब परेशानियां हो सकती है जो हम बड़ों में होती है। और अगस्त मंथ जो होता है वो स्पेशली चाइल्ड आई केयर और हेल्थ के बारे में मनाया जाता है, इसीलिए मैंने ये टॉपिक लिया है। जो सबसे बेसिक डिफरेंस है बड़ों में और बच्चों में वो ये है कि बच्चे आपको कंप्लेन नहीं करते हैं, उनको पता नहीं चलता है कि आ, क्या उनको तकलीफ़ हो रही है, उनको कितना दिख रहा है, नॉर्मल क्या होता है। जैसे करिश्मा, आपको कोई तकलीफ़ होगी तो आप मेरे पास कंप्लेन लेके आ जाएंगे, आप मुझे बताएंगे कि मुझे कम दिख रहा है या मेरी आंखों में ये तकलीफ़ हो रही है।
हम्म। जी।
बच्चे कंप्लेन नहीं करते हैं और इस वजह से उनके पेरेंट्स को भी कई बार समझ नहीं आता है कि उनके बच्चे देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं, उनकी आंखें सही तरीके से इस्तेमाल हो रही है कि नहीं।
हम्म।
इसलिए अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। जो तकलीफ़ें हैं वो आ, सेम होती है कि उनको चश्मे का नंबर आ सकता है। आजकल हम देख रहे हैं बच्चों को चश्मे का नंबर और जल्दी आ रहा है, उनकी आंखों में इन्फेक्शन हो सकता है जो हम बड़ों में भी होता है, उनकी आंखों में कॉमनली चोट लग सकती है क्योंकि बच्चों की आई इंजरीज कॉमन होती है। और फिर बाकी जो बीमारियां हैं जैसे कि मोतियाबिंदु है या पर्दे की प्रॉब्लम है, ये बच्चों में आ, हो सकती हैं लेकिन लकीली कम होती हैं। और आजकल जो बच्चों में इन दिनों ज़्यादा देखा गया है वो है डिजिटल स्ट्रेन, क्योंकि हमारे छोटे-छोटे बच्चे हैं जो मोबाइल, टीवी, कंप्यूटर का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और इवेंचुअली उनके एडिक्ट हो गए हैं।
हम्म। जी। चलिए आगे हम इस पे बात करेंगे। डॉक्टर विनीता, एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं कमर बेगमगंज से, उनसे जान लेते हैं कि क्या समस्या आ रही है उनको। जी कमर जी, बताएं क्या परेशानी है?
हेलो।
जी कमर जी, आप अपना सवाल कर सकते हैं।
सर ये मेरा बेटा है ढाई साल का,
हम्म हम्म।
उसकी आंखें वाइट वाइट है सर, बचपन से वाइट हैं और आंसू बहुत जल्दी आते हैं।
जी। जी।
देखिए, आंखों की काली पुतली का सफ़ेद होना ये किसी न किसी बीमारी को दर्शाता है। कुछ बच्चों की काली पुतली जन्म से ही सफ़ेद होती है, तो ऐसे में तो तुरंत दिखाना ज़रूरी है, क्योंकि ये जो काली पुतली है ये हमारे घड़ी के कांच जैसी है, अगर वो साफ़ सुथरी रहेगी, ट्रांसपेरेंट होगी, तभी वो लाइट बच्चे की आंख में जाएगी। आंखों में आंसू आना भी उसी वजह से है, तो प्लीज़ आप अपने बच्चे को तुरंत दिखाएं। आंखों का प्रेशर तो ज़्यादा नहीं है, आंखों में किसी तरीके की बनावटी कॉर्निया में खराबी तो नहीं है।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कमर हमारे साथ जुड़ने के लिए। उम्मीद करते हैं आपको आपके सवालों का जवाब मिल गया होगा। डॉक्टर विनीता, आप ये बताएं कि सबसे ज़्यादा जो परेशानी है वो है रिफ्रैक्टिव एरर, यानी कि चश्मे का नंबर ऐसा क्यों हो रहा है कि आजकल छोटे-छोटे बच्चों को चश्मा लग रहा है, आखिर इसके पीछे की क्या वजह है?
बिल्कुल करिश्मा, जैसे मुझे भी जो चश्मा लगा था जब मैं टेंथ क्लास में थी, तो यूजुअली हमारे एज के जो लोग हैं उनमें जो चश्मे का नंबर हम अक्सर देखते थे कि बच्चा नाइन टेंथ इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आता था, तब वो कंप्लेन करता था कि मुझे दूर का नहीं दिख रहा है, और फिर पेरेंट्स उनकी जांच करवा के चश्मा लगाते थे।
हम्म।
लेकिन आजकल करिश्मा इसमें काफ़ी ज़्यादा चेंज आया है। एक, बच्चे अवेयर हो रहे हैं तो वो कंप्लेन करते हैं, माता पिता अवेयर हो रहे हैं तो वो बच्चों को जल्दी लेके आते हैं डॉक्टर के पास।
तो अभी तो फर्स्ट सेकंड थर्ड के बच्चों को भी चश्मा लग जाता है और उसके पीछे जो दूसरा मुख्य कारण है वो है आउटडोर एक्टिविटीज़ बिल्कुल भी नहीं हो रही है।
हम्म।
हर बच्चा टीवी, मोबाइल, कंप्यूटर पे लगा हुआ है। इनफैक्ट जन्म से ही माँ बाप अपने बच्चों को मोबाइल हाथ में पकड़ा देते हैं और फिर आके कंप्लेन करते हैं कि मैडम ये तो दिन भर मोबाइल देखता है, छोड़ता ही नहीं है। तो अल्टीमेटली उसको लत किसने लगाई मोबाइल की? वो तो पेरेंट्स ने ही लगाई।
बिल्कुल।
तो वो बच्चे को खाना खिलाने के चक्कर में या बच्चे को बिज़ी रखने के चक्कर में माँ बाप मोबाइल दे देते हैं और वो बहुत डेंजरस खिलौना है।
जी।
और जो चश्मे का नंबर है वो बेसिकली हेरिडिटरी भी होता है। जैसे मेरी दादी को नंबर था तो वो आंखों की बनावट की वजह से भी चश्मे का नंबर आता है।
जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, अपने दर्शकों के साथ हम ये रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि अगर आपको भी कुछ भी सवाल या कोई भी परेशानी हो इस पूरे टॉपिक से जुड़ी हुई तो आप हमारे नंबर्स लगातार टेलीविजन स्क्रीन पे फ्लैश हो रहे हैं, आप उस पर कॉल कर सकते हैं। लेकिन जब आप कॉल करें तो ध्यान रखें अपने टीवी का वॉल्यूम कम करें। डॉक्टर विनीता, आप ये बताएं कि अगर बच्चे को चश्मा लगा तो पेरेंट्स को क्या सावधानी उस दौरान बरतनी चाहिए?
सबसे इम्पॉर्टेंट है करिश्मा कि हम अपने बच्चों की आई टेस्ट कराएं ताकि हमें ये तो पता चले कि हमारे बच्चे को नंबर है कि नहीं है।
हम्म। हम्म।
मैं उन पेरेंट्स से ज़रूरी रिक्वेस्ट करूंगी जो पेरेंट्स चश्मा लगाते हैं। जैसे कि मुझे चश्मा लगा हुआ है तो मैं अपने बच्चे को हर एक साल में टेस्ट करती थी कि कहीं उसको चश्मे का नंबर तो नहीं है, क्योंकि अगर हमें समय रहते पता चल जाता है कि बच्चा हमारा चश्मे का नंबर है जिसको लगाना चाहिए तो हम उन्हें चश्मा लगाने की रेगुलर सलाह देते हैं।
हम्म।
जैसे भी हम पेरेंट्स को बताते हैं कि आपके बच्चे को चश्मा है तो वो रोने लगते हैं, वो बोलते हैं कोई दवाई बता दीजिए, कोई उपाय बता दीजिए, मेरा चश्मा बच्चा चश्मा नहीं लगाएगा। तो ऐसा नहीं है, बच्चे को चश्मा लगाना पड़ेगा। ये एग्जाम्पल देना चाहूँ कि आप बच्चे को जूता नहीं पहनाना चाहते, उस तरीके से हो जाता है कि आप ठंड में स्वेटर नहीं पहनाना चाहते, तो आपके बच्चे को अगर चश्मा है तो आपको वो लगाना चाहिए। और जैसे बढ़ती उम्र के साथ में आपके बच्चे की हाइट बढ़ती है, आपके बच्चे के कपड़े का नंबर या जूते का नंबर बढ़ता है, इवेंचुअली कपड़े और जूते छोटे हो जाते हैं तो आप उनको बड़े कपड़े दिलवाते हैं। वैसे ही हो सकता है कि आपके बच्चे की आई बॉल की ग्रोथ हो रही है तो उस चक्कर में बच्चे का नंबर बढ़ जाए।
हम्म।
तो इसलिए जो पेरेंट्स ये पैनिक होते हैं कि हमारा बच्चा चश्मा नहीं लगाएगा, उसका नंबर बढ़ रहा है, तो उनसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप बच्चों को रेगुलर चश्मा लगवाएं और डरें नहीं। अगर नंबर बढ़ रहा है तो it is normal, क्योंकि वो ग्रोथ फेज में है और 18 से 20 साल के बीच में उनका चश्मे का नंबर रुक जाएगा। उनको आउटडोर एक्टिविटीज़ के लिए एनकरेज करें।
जी। चलिए डॉक्टर विनीता, आप ये बताएं कि आजकल हम देख रहे हैं कि ऑनलाइन क्लासेस और मोबाइल की वजह से आंखों पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेन पड़ रहा है, तो इस किस तरीके का प्रभाव पड़ सकता है? क्योंकि अब क्योंकि कोरोना का भी टाइम है, ऐसे में मोस्ट ऑफ द क्लासेस वो वर्चुअली लग रही हैं, ऑनलाइन हो रही हैं, तो ऐसे में क्या सावधानी बरतनी चाहिए?
करिश्मा, ये जो तीनों डिजिटल गैजेट्स हैं, चाहे वो मोबाइल है, टीवी है या कंप्यूटर है, ये हमारी आँखों के लिए अच्छे नहीं हैं, स्पेशली छोटे बच्चों के, क्योंकि इसकी ब्लू इनविजिबल लाइट्स निकलती है, इनके कुछ रेडिएशंस निकलते हैं डिजिटल गैजेट्स के, जो हमारे लिए हार्मफुल होते हैं और वो हमको तीन तरीके से अफेक्ट करते हैं। वो साइकोलॉजिकली, फिजिकली और आँखों के ऊपर डैमेज करते हैं। अगर हम दिन भर बैठे रहेंगे, दिन भर खाते रहेंगे और वो टीवी, मोबाइल, कंप्यूटर देखेंगे तो हमको बहुत सर, बहुत तरीके की शारीरिक और मानसिक परेशानियाँ आ सकती है। जहाँ तक हम आँखों की बात करें तो आँखों में रूखापन यानी ड्राइनेस जो हमको डिजिटल स्ट्रेन होता है वो हो सकता है। दूसरा, हमारी आँखों में चश्मे का नंबर तेज़ी से बढ़ सकता है क्योंकि हम लगातार अपनी मांसपेशियों के ऊपर जोर दे रहे हैं, तो जिन बच्चों को चश्मे का नंबर नहीं है उनको लग जाएगा और जिन बच्चों को चश्मा ऑलरेडी लगा हुआ है उनका नंबर तेज़ी से बढ़ेगा। तो जो डिजिटल गैजेट्स हैं इनका दो से तीन घंटे से ज़्यादा दिन भर में इस्तेमाल नहीं होना चाहिए।
जी।
उसमें टीवी सबसे सेफ है क्योंकि वो दूरी पे है, उसके बाद कंप्यूटर और मोबाइल सबसे ज़्यादा हानिकारक हैं, स्पेशली अगर हम रूम लाइट्स बंद करके बहुत तेज इल्यूमिनेशन पे मोबाइल देख रहे हैं तो।
चलिए एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं राजकुमार भोपाल से। जी राजकुमार जी, आप अपना सवाल कर सकते हैं, क्या परेशानी हो रही है आपको?
हाँ, गुड आफ्टरनून मैडम।
जी, जी गुड आफ्टरनून।
मैं ये जानना चाहता हूँ कि विट्रस फ्लूइड को कैसे मेंटेन किया जाए और उसका क्या पर्पज है विजन में?
देखिए, वो विट्रस फ्लूइड नहीं कहलाता है, वो एक्वस फ्लूइड कहलाता है। जो एक्वस जो है या फिर जो टीयर्स हैं वो हमारे एंटीरियर यानी आँखों की आगे वाली लेयर्स को लुब्रिकेट करते हैं। जो हमारी कॉर्निया है, जिसको हम काली पुतली या हम अगर देखेंगे किसी आँख में तो ब्लू या ग्रे कलर की जो आई दिखती है वो एक्चुअली कॉर्निया ट्रांसपेरेंट है और उसके लुब्रिकेशन के लिए हमको टीयर्स भगवान ने दिए हैं जिसको हम ब्लिंक करके स्प्रेड करते हैं। जो एक्वस फ्लूइड है वो हमारी काली पुतली और लेंस के बीच में बहता है और जो विट्रस है वो हमारे लेंस के पीछे, जैसे आपके स्क्रीन पे दिख रहा है जो रेड एरिया है वो विट्रस है, मतलब लेंस और रेटिना के बीच में विट्रस होता है और वो विट्रस जो है वो ओल्ड एज में डीजनरेट होता है, डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर वाले मरीजों में ज़्यादा परेशानी देता है।
जी एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, रजनी रजनी खंडवा से हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। जी रजनी जी, क्या समस्या है आपकी? चलिए लगता है हमारा फ़ोन डिस्कनेक्ट हो गया है, हम फिर से कोशिश करेंगे बातचीत करने की। आगे बढ़ते हैं हम। डॉक्टर विनीता, ये बताएं कि किस तरह से, जैसे कि आप बोल रहे हैं गैजेट्स का प्रभाव पड़ता है और टीवी सबसे सेफ माध्यम है, तो ऐसे में पेरेंट्स को क्या कुछ ध्यान में रखना चाहिए?
सबसे इम्पोर्टेंट है करिश्मा, इसमें जब भी कोई भी डिजिटल गैजेट्स देखें तो उसमें ब्रेक लेना बहुत ज़रूरी है। लगातार हम कोई भी डिजिटल गैजेट्स को 25-30 मिनट से ज़्यादा नहीं देखें। नियम ये है कि 20 मिनट में 20 सेकंड्स के लिए आपको इन डिजिटल गैजेट्स से ब्रेक लेना है।
हम्म।
आप वो ब्रेक आंख बंद करके भी ले सकते हैं या थोड़ी देर के लिए आप अपनी नज़र इन गैजेट से हटा के दूर 20 फीट की दूरी पे देख सकते हैं, या फिर आप थोड़ा सा चल लें, मतलब उससे आपकी बॉडी भी मूवेबल रहेगी क्योंकि आप एक जगह पे कंटिन्यूसली बैठे हुए हैं।
हम्म।
पेरेंट्स को मैं ये बोलूँगी कि वो अपनी जो ऑनलाइन क्लासेस अगर हैं तो उसको शॉर्टेस्ट ड्यूरेशन में रखें, बीच-बीच में ब्रेक दें बच्चे को, कुछ खाने पीने का ज़रूर दें बच्चों को, उनका पोस्चर ठीक रखें कि उनको एक टेबल कुर्सी पे बिठा के इन डिजिटल गैजेट्स के साथ में रखें, और जो रूम है वो प्रॉपरली इल्यूमिनेटेड होना चाहिए, प्रॉपर उसमें लाइट और एयर की व्यवस्था होनी चाहिए। कोशिश ये होना चाहिए कि दरवाजे खिड़की खुले हुए हों ताकि आपको ज़्यादा स्ट्रेन बच्चों की आंखों पे नहीं पड़े। लेट के या अंधेरा करके देखना बहुत खतरनाक हो सकता है, लंबे समय तक देखना और ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, तो बीच-बीच में ब्रेक लेना है और जितना हो सके इनका मिनिमम यूज़ करना है। जो हमारी एजुकेशन के लिए इम्पोर्टेंट है उतना ठीक है, पर वेब सीरीज़ देख रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा उसमें कोई मूवीज़ या बहुत लंबे समय तक उसको किसी वजह से इस्तेमाल करना घातक हो सकता है।
जी चलिए, कॉलर राजेंद्र हमारे साथ जुड़ चुकी हैं शहडोल से। जी आपका बहुत स्वागत है, क्या जानना चाहती हैं आप?
मैडम ये मुझे आंखों में लेफ्ट साइड में छाले टाइप का हो जाता है मैडम।
हम्म।
ये मुझे दो साल से प्रॉब्लम हो रही है और क्या कहते हैं, मेरा चेन्नई ट्रीटमेंट चल रहा था, तो चेन्नई से मुझे साल भर पूरा उन्होंने दवाई दी खाने के लिए।
जी। हम्म।
अभी मार्च में मुझे जाना था दोबारा से, आराम मिल चुका था, लेकिन मार्च में मुझे जाना था, ये लॉकडाउन की वजह से मैं जा नहीं पाई। वो दोबारा से वही तकलीफ मुझे फिर रिपीट हो गई मैडम। लेफ्ट आई में पूरा रेडनेस पूरी हो जाती है और उसमें उसके बाद पेन बहुत होती है, पेन होने के बाद उसमें छाला बन जाता है। ये बार बार मैडम रिपीट हो रहा है और मैंने इतना ट्रीटमेंट करवाया, डॉक्टर्स बोलते हैं कि आपके अंदर से कोई तकलीफ है, ये ठीक नहीं होगा, ये आपको दोबारा से रिपीट फिर होगा।
देखिए, ये जो काली पुतली के ऊपर छाला आता है उसकी दो तीन मुख्य वजहें होती है जिसकी वजह से वो बार-बार आता है। पहला कि आपकी आंखों में ड्राइनेस है या आपको कोई शारीरिक बीमारी है, चाहे वो जोड़ों की हो या डायबिटीज़ हो, जिसमें इस तरीके के रिकरेंट छाले आ जाते हैं। दूसरा, आपकी आंखों में एलर्जी हो या कोई वायरल इन्फेक्शन हो, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप एक बार हॉस्पिटल आके दिखा दें, क्योंकि आप इतनी दूर अभी लॉकडाउन में नहीं जा पाएंगी, तो आप यहाँ आके दिखा दें ताकि हम आपको देख लें। कई बार हमको ऐसे पेशेंट्स को कॉन्टैक्ट लेंस देना पड़ता है, जो एक बैंडेज कॉन्टैक्ट लेंस रहता है, जो आपकी आंख के फ्रिक्शन को रोकता है, जिससे कि छाला न बने और आपको दर्द का एहसास न हो। आपको लगातार ड्रॉप्स हो सकता है कि लंबे समय तक डालने पड़ें ताकि आपकी आंखों की बीमारी और ज़्यादा न बढ़े।
जी चलिए, एक कॉलर हमारे साथ शंकर जुड़ चुके हैं। जी, आप क्या जानना चाहते हैं?
जी डॉक्टर साहब, हमारे को टीवी जैसे देखते हैं कोई तो उसमें डबल डबल ऐसा अक्षर आते हैं, जैसे गिनती के छः सात आठ ऐसा
हम्म।
आपकी एज कितनी है सर?
तो डबल ऐसा रिपीट होता है। सर?
आपकी एज कितनी है और आपको शुगर तो नहीं है सर?
फिफ्टी थ्री नहीं कुछ नहीं है मेरे बिल्कुल नील है।
ठीक है सर, ये जो मल्टीपल इमेजेस होती है, एक की बजाय कई कई चीज़ें दिखना, कई बार दूर आप देखेंगे तो आपको कई सारे चांद दिखेंगे, गाड़ी चलाने में दिक्कत होना या धुंधलापन, ये सब आ, मेरे ख्याल से 50 साल की उम्र के बाद मोतियाबिंदु की निशानी होती है। तो प्लीज़ आप एक बार अपना आई टेस्ट कराएं। आ, हो सकता है कि आपको मोतियाबिंदु की शुरुआत हो रही हो। कई बार चश्मे का नंबर बदलता है तो भी इस तरीके की परेशानी आ सकती है। अगर आपको कोई बीपी, शुगर या हार्ट की कोई शारीरिक परेशानी नहीं है तो आपको एक सिंपल चश्मे से और लुब्रिकेशन से काम चल सकता है। अगर आपका कैटरेक्ट ज़्यादा है और वो ऑपरेशन लायक है तो फिर उसका इलाज सिर्फ ऑपरेशन करवा के इन मुश्किलों से आप बच सकते हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया शंकर जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। डॉक्टर विनीता, आप ये बताएं कि बच्चों में अक्सर ये देखा गया है कि कुछ बच्चे अपनी पलकें बार बार झपकाते हैं या बार बार अपनी आंखों को रगड़ते हैं, ये इसके पीछे आखिर क्या कारण है?
करिश्मा, ये एक इंडिकेशन है जो आपको बताता है कि आपके बच्चे को कुछ आई में प्रॉब्लम है और आप इन्हें तुरंत आई के डॉक्टर के पास ले जाएं।
हम्म।
कई लोग बच्चों की प्रॉब्लम को इग्नोर करते हैं, वो सोचते हैं बच्चा बड़ा हो जाएगा तब देखा जाएगा, या फिर अभी तो सिर्फ एक्टिंग कर रहा है, बचपना कर रहा है, इसलिए शायद वो बार बार पलक झपक रहा है या बार बार आंख रब कर रहा है। बट इसके पीछे एक बेसिक लॉजिक है कि या तो बच्चे की आंख में एलर्जी है या बच्चे को आंखों में कुछ चुभन है, आंख में कुछ दाने हैं जिसकी वजह से उसको तकलीफ़ हो रही है, और ईचिंग जो है वो इंडिकेशन है कि कहीं ना कहीं कोई कंजंक्टिवाइटिस या कोई आंखों में रूखापन तो नहीं है। तो प्लीज़ ऐसे बच्चों को इग्नोर ना करें, उनको एक बार आई टेस्ट के लिए ज़रूर ले जाएं। ये एलर्जी हो सकती है, ये आंखों का रूखापन हो सकता है, चश्मे का नंबर भी हो सकता है।
जी। जी डॉक्टर विनीता, समय की कमी है, बस एक आखिरी सवाल मैं कंक्लूड करना चाहूँगी कि कोविड का भी समय चल रहा है, ऐसे में आप क्या सलाह उन पेरेंट्स को देना चाहेंगे जिनके बच्चे छोटे हैं और आंखों की कुछ ना कुछ उन्हें प्रॉब्लम्स हो रही हैं?
इन दिनों करिश्मा मैं देख रही हूँ कि कोविड में बहुत सारा हम केमिकल यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो स्प्रे के फॉर्म में है, चाहे वो हैंड सैनिटाइज़र के फॉर्म में है, और कहीं ना कहीं हम ये भूल जा रहे हैं कि हमारे छोटे बच्चे इन सैनिटाइज़र्स को नहीं सहन कर पाएंगे। तो आप अगर घर के अंदर हैं तो प्लीज़ आप सोप वाटर यूज़ करें, आप उससे हैंड सैनिटाइज़ करें, क्योंकि ये केमिकल्स कई बार हो सकता है कि आपकी आँखों में एलर्जी दे देंगे। और कई बार क्या होता है, ये सैनिटाइज़र हमारे हैंड में लगा रहता है और हम आई को रब कर लेते हैं, तो प्लीज़ अपनी आंखों को रब नहीं करें। आ, मास्क तो ज़रूर लगाना है, सोशल डिस्टेंसिंग करना है, हैंड वॉश जितना हो सके घर में है तो साबुन से या आ, ऐसी चीज़ से करें जिससे कि वो ड्राई हो जाए सैनिटाइज़र, और आंखों को टच नहीं करें, गॉगल्स का इस्तेमाल करें। और आंखों की कोई भी तकलीफ़ हो, चाहे दर्द हो, लालीपन हो, चश्मे से कम दिख रहा हो, तो ज़रूर आई टेस्ट कराएं और अपने बच्चों की सालाना टेस्ट करवाना मत भूलिए, क्योंकि हो सकता है कि आपके बच्चे का चश्मे का नंबर बढ़ रहा है और अगर आप चश्मा उनको सही नंबर नहीं लगा रहे हैं तो उनको कम दिख रहा है और वो परेशानी सरदर्द के रूप में या बढ़ते हुए नंबर के रूप में और ज़्यादा भयानक हो सकती है।
जी। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर विनीता हमारे साथ जुड़ने के लिए और बहुत महत्वपूर्ण विषय पे आज हमने बात की है। Thank you so much for joining.
नमस्कार, धन्यवाद।
तो इसी के साथ हमारी इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे हम एक नई स्वास्थ्य संबंधी समस्या को लेकर, साथ ही आपको बताएंगे उसके उपाय। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।